नमस्कार दोस्तों, चलिए आप सभी के सामने एक और सवाल। देखिए, परसेंट की मैराथन क्लास में एक साथ में चलता जाए, पूरा परसेंट खत्म होगा। इसके बाद कंप्लीट मैथ का कोर्स इस पर मैं अपने चैनल के माध्यम से आप सभी के सामने प्रस्तुत करूंगा। तो देखिए, ये दसवां टाइप मैं आपको बता रहा हूँ वीडियो का। यह मान के चलिए कि आपका नौवां भाग होगा, आठवां भाग बल्कि। तो इसमें आप देखिए, सवाल बहुत ज़बरदस्त है। यदि वस्तु के मूल्य में, ध्यान से देखते जाइए, यदि वस्तु के मूल्य में एक्स परसेंट की कमी कर दी जाए, यदि वस्तु के मूल्य में एक्स परसेंट की कमी कर दी जाए तथा उसकी बिक्री भी वाई परसेंट कम हो जाए तो दुकानदार को कितने परसेंट की हानि होगी? यदि वस्तु के मूल्य में एक्स परसेंट की कमी कर दी जाए। दसवां सवाल ध्यान से देखिएगा। यदि वस्तु के मूल्य में, यदि वस्तु के मूल्य में एक्स परसेंट की कमी, यानी एक्स परसेंट की कमी यानी माइनस एक्स, एक्स परसेंट की कमी कर दी जाए, यदि वस्तु के मूल्य में एक्स परसेंट की कमी कर दी जाए तथा उसकी बिक्री भी वाई परसेंट की कम हो जाए, यानी उसकी बिक्री भी वाई परसेंट की कम हो जाए, ठीक है, वाई परसेंट की कम हो जाए तो दुकानदार कितने परसेंट की हानि होगी? तो दुकानदार को कितने परसेंट की हानि होगी? तो x into Y upon hundred, यह आपका इस प्रकार का फार्मूला क्रिएट होगा दोस्तों। ठीक है दोस्तों, minus x minus y plus x into y upon hundred. उसी प्रकार से यह सवाल है कि श्याम श्वेत टेलीविज़न के मूल्य, श्याम श्वेत टेलीविज़न के मूल्य में चालीस परसेंट की कमी हो जाती है तथा उसकी बिक्री में भी पचास परसेंट की कमी हो जाती है। कितनी परसेंट की? पचास परसेंट की कमी हो जाती है तो टेलीविज़न से होने वाली आय का दुकानदार पर क्या प्रभाव पड़ेगा? श्याम श्वेत टेलीविज़न के मूल्य में चालीस परसेंट की कमी हो जाती है, कमी हो जाती है तथा उसकी बिक्री में पचास परसेंट की कमी हो जाती है तो टेलीविज़न से होने वाली आय का दुकानदार पर क्या प्रभाव पड़ेगा? दुकानदार पर क्या प्रभाव पड़ेगा? एक लाइन का सवाल है। तो कितने परसेंट की कमी हो रही है? चालीस परसेंट की, चालीस माइनस तो उसके बाद पचास, पचास परसेंट की, चालीस परसेंट की कमी हो जाती है तथा उसकी बिक्री भी पचास परसेंट, यानी चालीस परसेंट की कमी और बिक्री में भी पचास परसेंट की कमी हो रही है। तो ठीक है दोस्तों, अच्छा उसके बाद क्या, प्लस यहाँ पे चालीस इंटू पचास हो सकता है दोस्तों, बटा में हंड्रेड, बटा में मतलब पूरे का बटा में सौ हो सकता है दोस्तों। अब देखिए इसको यहीं पे हल्का कर लेते हैं, यह आपका यहाँ पे नीचे करके बराबर माइनस और माइनस, माइनस इंटू माइनस माइनस और ये हो जाएगा माइनस, क्योंकि माइनस का चिन्ह बड़ा है इसलिए माइनस इंटू माइनस प्लस हो जाएगा, पचास और चालीस नब्बे हो जाएगा, चिन्ह माइनस का ही रहेगा, माइनस का नब्बे, अब फिर ये प्लस प्लस लगा देंगे। अब देखिए ये, यह शून्य से यह शून्य कैंसिल आउट हो जाएगा, इस शून्य से यह कट जाएगा, पाँच चौको बीस, यानी यहाँ पे बीस हो जाएगा, माइनस नब्बे प्लस बीस, ठीक है। अच्छा तो माइनस नब्बे प्लस बीस क्या हो जाएगा, माइनस प्लस माइनस ही रहेगा, चिन्ह तो यहाँ पे लिख लेते हैं माइनस रहेगा और लेकिन घट जाएगा, माइनस प्लस मिलके माइनस होगा, यानी नब्बे में से बीस जाए तो सत्तर के लिए चिन्ह माइनस का लगेगा, यानी कि सत्तर ये परसेंट आपका उत्तर हो जाएगा। तो अतः सत्तर परसेंट की हानि होगी, हम कह सकते हैं, लिख भी सकते हैं, अतः सत्तर परसेंट की हानि होगी। ठीक है दोस्तों, अगले चलिए सवाल की तरफ बढ़ते हैं। तो आपको एक और सवाल में स्वागत करते हैं। देखिए ग्यारहवां टाइप मैं आपको बताने जा रहा हूँ। ग्यारहवां टाइप यह है दोस्तों कि एक वस्तु का मूल्य एक्स परसेंट कम हो जाए तथा उसकी बिक्री एक्स परसेंट बढ़ जाए तो दुकानदार को हमेशा x square upon hundred percent की कम हानि होती है। सवाल बहुत ज़बरदस्त है, इसे आप ध्यान से देखना होगा। ये कंपटीशन लेवल के लिए सबसे इंपॉर्टेंट सवाल है। आपको ये सवाल हज़ारों बार, लाखों बार, करोड़ों बार पूछा जा चुका है दुनिया के हर कंपटीशन में। तो एक वस्तु का मूल्य, एक वस्तु का मूल्य एक्स परसेंट कम हो जाए, यानी किसी वस्तु को कह सकते हैं, किसी वस्तु का मूल्य अगर एक्स परसेंट कम हो जाए तथा उसकी बिक्री एक्स परसेंट बढ़ जाए, एक्स परसेंट कम होने के बाद एक्स परसेंट उसकी बिक्री जो है बढ़ जाती है, तो दुकानदार को हमेशा x square upon hundred percent की हानि होती है। यानी सवाल इस तरह से, सवाल यहाँ पे आप देखिए टाइप है, सवाल है, एक पुस्तक का मूल्य 20 परसेंट कम कर दिया जाए, एक पुस्तक का मूल्य 20 परसेंट कम कर दिया जाए तथा उसकी बिक्री 20 परसेंट बढ़ जाए तो उससे होने वाली आय का दुकानदार पर क्या प्रभाव पड़ेगा। सवाल समझिए, एक पुस्तक का मूल्य, एक पुस्तक का मूल्य 20 परसेंट कम कर दिया जाए तथा उसकी बिक्री 20 परसेंट बढ़ जाए तो उससे होने वाली आय का दुकानदार पर क्या प्रभाव पड़ेगा। एक्स स्क्वायर अपान हंड्रेड का की हानि हो रही है और उस पर दुकानदार को होने वाली आय का दुकानदार पर क्या प्रभाव पड़ेगा। सवाल बहुत सटीक है, एक लाइन का सवाल है, लेकिन बहुत ही कह सकता हूँ कि थोड़ा सा अच्छा सवाल है, इसलिए आप इसे ध्यान देंगे। तो 20 परसेंट बढ़ जा रहा है दोस्तों, तो 20 का स्क्वायर हो जाएगा, यानी 20 परसेंट दोस्तों बढ़ रहा है, तो आप यहाँ पे 20 लिख लेंगे दोस्तों मेरे प्यारे, और बट्टा में आपका 100 है तो 100 रखेंगे, और 20 का क्या है स्क्वायर, यानी कि एक्स का स्क्वायर, यानी 20 परसेंट क्या कर रहा है, तो 20 परसेंट जो है 20 परसेंट कम कर दिया जाए तथा उसकी बिक्री 20 परसेंट बढ़ जाए, 20 परसेंट कम होकर के बिक्री बढ़ रही है, ठीक है। तो क्या होगा, अब यहाँ पे देखिए 20 का स्क्वायर 400 हो जाएगा, यानी कि शून्य का स्क्वायर शून्य और बीस दूना चालीस है ना, बीस दूना चालीस तो चार सौ हो जाएगा, यानी बीस का स्क्वायर चार सौ अपान हंड्रेड है, हंड्रेड रहने देंगे।
अच्छा, इसके बाद शून्य से शून्य कैंसिल हो जाएगी, शून्य से एन, एक से एक करने में एक चौके चार बराबर चार, तो चार जो परसेंट हो रहा है दोस्तों, यह चार परसेंट की हानि हो रही है। चार परसेंट की क्या हो रही है, हानि हो रही है, घाटा हो रहा है। तो यह है कि उसे क्या मतलब होने वाली आय का दुकानदार पर क्या प्रभाव पड़ेगा, तो चार परसेंट की हानि उस दुकानदार को झेलनी पड़ेगी। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। दोस्तों एक बार पुनः आपका स्वागत है। अब जो मैं आपको पढ़ाने जा रहा हूँ टाइप वह परीक्षा संबंधी प्रश्न जो परसेंटेज से रिलेटेड क्वेश्चन पूछता है, हर प्रतियोगिताएँ वो परीक्षाओं में पूछता है, चाहे जो भी आप रिसेंटली अभी दिल्ली कांस्टेबल का ख़त्म हुआ उसकी कुछ रीजनिंग भी मैं आपको पढ़ाऊँगा। मुझे बहुत खुशी है, बहुत फ़ख्र है कि मेरी वीडियोज़ काफ़ी ज़्यादा वॉच की जा रही है। रीजनिंग के और भी सवाल मैं आपको बताऊंगा जल्द से जल्द, और इसके तुरंत वीडियो ख़त्म होने के बाद उसमें हम मैं आपको रीजनिंग पढ़ाऊंगा। यह देखिए परीक्षा संबंधी प्रश्न कुछ इस, इस प्रकार के पूछते हैं कि एक परीक्षार्थी को किसी परीक्षा में, थोड़ा सा बड़ा प्रश्न है लेकिन अच्छा प्रश्न है, एक परीक्षार्थी को किसी परीक्षा में उत्तीर्ण होने के लिए, पास होने के लिए चालीस परसेंट अंक प्राप्त करना करने आवश्यक हैं। वह दो सौ बीस अंक प्राप्त करने, करना मतलब वह दो सौ बीस अंक प्राप्त कर, करने के बाद, वह दो सौ बीस अंक प्राप्त करने के बाद भी बीस अंकों से अनुत्तीर्ण हो जाता है। बीस अंकों, दो सौ बीस अंक प्राप्त करता है, उसके बाद भी बीस अंकों से अनुत्तीर्ण मतलब फेल हो जाता है, फेल हो गया। तो बताइए परीक्षा के अधिकतम अंक क्या थे। बहुत बढ़िया सवाल है, एक बार फिर से हम दोहरा देते प्रश्न को। प्रश्न यह कह रहा है दोस्तों कि एक परीक्षार्थी, एक जो परीक्षार्थी परीक्षा दे रहा है, एक लड़का है, को किसी परीक्षा में मतलब किसी भी परीक्षा में उत्तीर्ण होने के लिए चालीस परसेंट अंक प्राप्त करने आवश्यक है। उसे चालीस परसेंट अंक अगर लाएगा तभी वो परीक्षा में पास माना जाएगा, नहीं तो वो फेल। वह दो सौ बीस अंक प्राप्त करता भी है, दो सौ बीस अंक, दो सौ बीस नंबर उसे मिलता है, उसके बाद भी वह जो है दोस्तों प्राप्त करने के बाद भी वह बीस अंकों से अनुत्तीर्ण हो गया, बीस अंकों से वह क्या हो गया, फेल हो गया। तो बताइए परीक्षा के अधिकतम अंक क्या थे। देखिए इसके लिए एक बहुत अच्छा फार्मूला बनता है दोस्तों, यहाँ पे हम हल आपको कर देते हैं, हल बताते हैं। चलिए, तो उसके लिए एक फार्मूला होता है उत्तीर्णांक। तो आप यहाँ पे लिखेंगे उत्ती, उत्तीर्णांक, उत्तीर्णांक है ना, उत्तीर्णांक, उत्तीर्णांक बटा में प्रतिशत अंक, प्रतिशत अंक, प्र, प्रतिशत और अंक, यहाँ पे प्रतिशत अंक लिख लेंगे मेरे प्यारे दोस्त, प्रतिशत अंक इंटू हंड्रेड, इंटू दोस्तों क्या हंड्रेड। अच्छा ये फार्मूला है, ये फार्मूला चिपकाएंगे तो आपको मिलेगा इंटू हंड्रेड, उत्तीर्णांक, उत्तीर्णांक बटे प्रतिशत अंक इंटू हंड्रेड। अच्छा उत्तीर्णांक कितना उसका था, यहाँ पे देख लीजिए दो सौ बीस है, चूँकि वहाँ पे दिया गया टू हंड्रेड ट्वेंटी, तो दो सौ बीस यहाँ पे लिख लेंगे। अच्छा दो सौ बीस लिखने के बाद दो सौ बीस और उसके बाद दो सौ बीस उसका उत्तीर्णांक है। अब प्लस दो सौ बीस प्लस दो सौ बीस तो बेचारा लाता है ये, दो सौ बीस मतलब उत्तीर्णांक जो है 220 वह लाता है और अंक प्राप्त करने के बाद 20 और भी लाता है, यानी 20 और यहाँ जोड़ लीजिए, 20 और भी उसका जुड़ता है और उसे 40 परसेंट अंक प्राप्त करने हैं आवश्यक हैं। तो बटे बटे में नीचे प्रतिशत अंक जो है 40 परसेंट है, तो 40 परसेंट हम यहाँ पे दिखा सकते हैं या 40 परसेंट उसे हम लिख सकते हैं। ठीक है दोस्तों, ये ये 40 है तो इसे लिखने के परसेंट लिखें ना लिखें कोई दिक्कत नहीं है, नहीं तो आप इसे परसेंट ही हटेगा इधर तो यहाँ पे यहाँ पे है है, इसको हटाइए, कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ पे हंड्रेड कर दीजिए। ठीक है दोस्तों, हंड्रेड हो जाएगा, दो सौ बीस प्लस बीस अपान चालीस इंटू हंड्रेड गुणे हंड्रेड। अब बस इसे क्या करना है देख लीजिए ध्यान से, अब यह लग जाएगा आपका 220 और 20 जुड़ेगा तो 240 हो जाएगा दोस्तों, कितना हो जाएगा 240 हो जाएगा, यानी कि जी हाँ बीस बीस चालीस, दो सौ चालीस, दो सौ चालीस बटा में चालीस इंटू देखिए हंड्रेड है। अब देखिए क्या करेंगे, इसे काट पीट के छोटा कर लेंगे, आपको एक शून्य से एक शून्य कट जाएगा और यहाँ पे देखिए दो दूना चार, दो पच्चे दस, ये आपका इतना हो गया। अच्छा अब इसे देखिए क्या हो जाएगा दोस्तों, ये तो आपका कटेगा नहीं, अगर ये काटना चाहेंगे तो कट भी जाएगा। दो दहम बीस या दो इक्यानम, दो कटेगा दो इक्यानम, दो दो दूना चार, दो शून्य शून्य, तो एक सौ बीस पंजे कितना हो जाएगा, पाँच शून्य शून्य, पाँच दूना दस के शून्य हासिल एक, पाँच एकम पाँच एक छः, छः सौ हो जाना चाहिए। जी हाँ छः सौ आ गया, तो इसका उत्तर हो जाएगा छः सौ। तो अतः अतः दोस्तों मेरे साथियों, अतः छः सौ का पूर्णांक होगा, अतः छः सौ का क्या होगा दोस्तों, पूर्णांक है, पूर्णांक है। ठीक है दोस्तों, आगे चलिए आपको आगे बताते हैं अगला सवाल।